अमेठी से गांधी परिवार की चुनाव लड़ने की मांग हुई तेज कॉंग्रेस मुख्याले में बड़ी संख्या में कॉंग्रेसी धरने पर बैट कर नारे बाजी कर रहे हैं नातों में तक्ती लेकर गांधी परिवार के अमेठी से चुनाव लड़ने की मांग की जा रही है। और जाला जानकारी के लिए हमारे सहयोगी पपू पांडे अपनी पैनी नजर बना के रखते हैं अमेठी से जोड़ी हर खाबर पर जी पपूू। या प्रेशर पॉलिक्स इसे हम कह सकते हैं कि गांधी परिवार पे अपना जो संदेश देना चाहते हैं। जिसको लेकर आज कॉंग्रेस के जिलाद गर्ट सबेट अन्य कॉंग्रेस के पदाधिकारी कार्याले में कुछ लोग बैठे हुए हैं और ये मांग कर रहे हैं लगातार की इस पर कॉंग्रेस पार्टी को जल्ब से जल्ब निर्णे लेना चाहिए पपू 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 एक मिनट पपू ये बताईए कि ये जो कॉंग्रेसी बड़े संख्या में यहां पर बैठे हैं ये तो ठीक है कॉंग्रेस दफ्तर के बाहर बैठ गए लेकिन आला कमान तक भी कोई इन्होंने चिट्थी लिखी है क्या उन तक बात पहुँचाई है क्या क्योंकि असल लड़ने तो खुद गांधी परिवार को लेना है जी बिल्कुल आपको बता दें अमेठी का जो कॉंग्रेस संगठन है वो सिर्फ इस बात का दावा कर रहा है कि अमेठी से गांधी परिवार लड़ेगा अब यहां किसकी किसे बात होती है इसकी जानकारी किस असकी गांधी परिवार साइद अमेठी में ग्राउंड रियाल्टी को समझ चुका है या फिर जान चुका है या फिर वो जो सर्वे करा है तो क्या यह माने कि आप जो कॉंग्रेस कारे करता है उनका सबर भी अब टूटने लगा है क्योंकि एक तरफ बीजेपी है इस मृती अला नहीं तो अब सब्र जवाब दे रहा है जी बिल्कुल कहीन का सब्र तूट चुका है यह बिल्कुल हतास हो चुके हैं जिसकी वज़े से आज यह कॉंग्रेस कार्याले में धर्णा दे रहे हैं वहीं स्मिती रानी की बात आपको करें तो ताबर तोड़ जनतवा कर रह कि एक फौज है इसके साथ अमेठी में एक अच्छा खासा जनाधार है कहीं न कहीं कांग्रेसी इस उम्मीज में थे कि राहुल गांधी यह प्रियंका गांधी आएंगी फिर से गांधी परिवार के लोग यहां आना जाना होगा जिसको ले करके किसी तरह की कोई इनको मैसे से जिस रिष्टे की बात गांधी परिवार करता रहा है वो इस तरीके से आज जिन